हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल study26 पे। और आज के वीडियो के माध्यम से आप लोगों का रिक्वेस्ट बड़े दिनों से था कि सर mil Hindi का जो सिलेबस है उसको बता दीजिए, तो आज उसी को हम लोग डिस्कस करेंगे। और बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो कि हमारे से जुड़े हुए हैं जो टेलीग्राम से, तो उनका रिक्वेस्ट हर हमेशा आ रहा है कि सर इसके सिलेबस को भी मतलब बारी-बारी से आप पढ़ा दें तो अच्छा रहेगा। तो चलिए उन्हीं चीज़ों को देखेंगे, आज सिलेबस डिस्कस करेंगे। और आपकी अगर प्रतिक्रिया उचित और सही रही तो हम फिर इसको आगे कंटिन्यू करेंगे और इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग हम लोग तैयारी भी इसकी कर लेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं यूनिट फर्स्ट आपका। देखिए ये जो सिलेबस है mil Hindi का, ये तीन यूनिट में बटा हुआ है, यूनिट वन टू थ्री। तो तीनों ही यूनिट को हम लोग देखेंगे कि आखिर इन तीनों यूनिट में किस किस बातों की चर्चा है, उन तमाम चीज़ों को देखने का प्रयास करेंगे। तो चलिए उनको देखते हैं। देखिए यूनिट फर्स्ट में आपका है हिंदी जो है, हिंदी की ध्वनियाँ और उसके प्रकार, यानी हिंदी की ध्वनियाँ को कैसी होती है, क्या होती है, तो और उसके क्या प्रकार हैं, तो उसको देखना है। फिर उसके उच्चारण की विधि क्या होती है उसको देखना है। फिर लिपि की आवश्यकता क्यों पड़ी और लिपि क्या है, हिंदी भाषा के लिए देवनागरी लिपि है तो उसके बारे में जानना है। फिर देवनागरी लिपि की विशेषता को जानना है। फिर उसके मानकीकरण का प्रश्न जो होता है, यानी उसको एक मानक के रूप में स्थापित करना, उनके बारे में जानना है। यूनिट फर्स्ट का ही पार्ट है। फिर देखिए निबंध लेखन, यानी निबंध कैसे लिखा जाता है उनको देखना है। फिर संक्षेपण, संक्षेपण यानी कि किसी भी चीज़ को आपके पास विस्तृत रूप से रख देगा और बोलेगा उसके संक्षेप को लिखिए, यानी उसको संक्षिप्त रूप से लिखिए, तो वही होता है संक्षेपण। फिर उसके बाद देखिए पल्लवन क्या होता है उसको देखना, अवबोध क्या होता है उसको देखना है। हिंदी मुहावरा जो कि आप जानते हैं और कहावत, वही मुहावरा तो आप जानते ही हैं, अजल गगरी छलकत जाए, इसको कहावत कहते हैं। मुहावरा ईद का चांद होना जो कि जिसका मतलब होता है बड़े दिनों के बाद दिखाई देना, ये तमाम चीज़ों को इसमें पढ़ना है। फिर इन हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी का अनुवाद, यानी देखिए कोई शब्द आपके पास दिया रहेगा, उसका बोलेगा इसका इंग्लिश क्या होता है, फिर इंग्लिश से आपसे पूछेगा कि इसका हिंदी क्या होगा। तो ये आपके फर्स्ट जो टॉपिक है यानी यूनिट है उसके सिलेबस में है। फिर देखिए उसी का थर्ड पार्ट है, यानी इसको आप ए मान सकते हैं, फिर इसको आप बी मान सकते हैं और इसको आप सी मान सकते हैं। तो थर्ड टॉपिक में कार्यालयी हिंदी, यानी जो कि आप अपने कार्यालय, यानी कि कार्यालयी हिंदी का अर्थ होता है बच्चों कि जो कि ऑफिस में यूज किया जाने वाला हिंदी है उसको। फिर उसमें देखिए सरकारी पत्राचार को हम लोग देखेंगे, फिर टिप्पणी कैसे लिखा जाता है, किया जाता है उसको देखेंगे, प्रारूपण क्या होता है उसको देखेंगे, राजभाषा इसमें आपको देखना है, फिर राज्य भाषा देखना है और उसके बाद संपर्क की भाषा को देखना है। संविधान के आठवीं सूची अनुसूची में क्या-क्या भाषाओं का चर्चा है उनके बारे में आपको पढ़ना होगा और फिर उनके निहत निहितार्थ यानी उसका क्या इम्पोर्टेंस है उनको देखना होगा। यानी देखिए फर्स्ट यूनिट आपका जो सिलेबस में चर्चित है उसमें आपको मेनली जो मुख्यतः जो आप देखते हैं जिसका हम लोग प्रयोग करते हैं और कुछ ग्रामर के चीज़ है तो उसको देख लेना होगा आपको, हिंदी व्याकरण से संबंधित चीज़ों को इसमें देखना होगा। अब चलिए सेकंड यूनिट इसका क्या है उसको देखें। तो बच्चों देखिए सेकंड यूनिट जो है हिंदी एम आई एल का, तो उसमें दिया है कि हिंदी की कुछ चयनित गद्दा गद्य रचनाओं को, मतलब कुछ हिंदी की रचनाएं हैं जिनको आपको पढ़ना है गद्य में, तो उनको देखना है। जैसे कहानी की में आपको पढ़ना है बेंटो वाली विधवा जो कि प्रेमचंद की है, तो उसको पढ़ना होगा आपको। फिर निबंध में आपको भय पढ़ना होगा जो कि रामचंद्र शुक्ल की है। फिर देखिए ललित निबंध में आपको पढ़ना है गेहूं और गुलाब जो कि रामवृक्ष बेनीपुरी की है। संस्मरण में आपको पढ़ना होगा श्री राहुल सांकृत्यायन जो कि रामधारी सिंह दिनकर की है। तो ये सभी चीज़ों को आपको पढ़ना है फ़र्स्ट सेमेस्टर के बच्चों को, आपके सिलेबस में इसका मेंशन है कुछ कहानियों को, तो उनको देखना है। फिर देखिए व्यंग्य निबंध में उसमें देखिए सदाचार का ताबीज जो कि हरिशंकर परसाई का है, तो उनको देखना है। फिर एकांकी, एकांकी में देखना है बाबर की ममता जो कि देवेंद्र नाथ शर्मा की है। तो बाबर की ममता में आपको वही देखना है कि बाबर कैसे अपने बच्चे, बच्चे हुमायूं के लिए अपना प्राण त्याग देता है और उसको अपना जीवन वरदान दे देता है, अल्लाह को देने के लिए बोलता है। तो ये चीज़ें वहाँ पे देखेंगे, इस टॉपिक में देखना है। तो देखिए ये आपका यूनिट टू में है कि इसमें कुछ कहानियों के बारे में चर्चा है और इस, इसको आपको पढ़ना है, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो पहली बात तो कोई भी कहानी है तो उसके लेखक कौन है उसी को याद कर लीजिए, क्योंकि आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ देगा कि इस कहानी के लेखक कौन है, तो उसको आप जब तक याद नहीं कीजिएगा तब तक थोड़ी आपको रहेगा याद कि आप क्या बना के आइएगा क्या नहीं। तो इस वजह से आप इसके लेखक को याद जरूर कर लीजिएगा। अब चलिए थर्ड यूनिट जो है इसका अंतिम यूनिट, इसमें क्या पढ़ना है, हिंदी की कुछ जो है चयनित कविताएं, यानी उसमें तो कहानी पढ़ना था यूनिट टू में, अब इसमें कुछ कविता पढ़ना है। जैसे आपको कविता में पढ़ना है कबीर की साखी, इसमें कबीर की साखी में ही करनी बिना करनी, करनी को अंग, तो ये उनकी कविता का ही पार्ट है। कबीर की एक पुस्तक मतलब उनकी एक रचना है, उसका नाम ही है साखी, और उसी में है करनी बिना करनी को अंग, ये उनकी कविता है उसमें, तो उसको पढ़ना है। फिर तथा कथनी बिना करनी को अंग, ये पूरा का पूरा कविता का नाम है, करनी बिना करनी को अंग और कथनी बिना करनी को अंग, ये जो है कबीर की पुस्तक जो है साखी उसी का पार्ट है, तो उसको पढ़ना है। फिर मलिक मोहम्मद जायसी जो जानते हैं पद्मावत के लेखक हैं, उसी में एक है कविता मंडप गमन खंड, तो इसको आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको पढ़ना है तुलसीदास का रामचरितमानस, आप जानते हैं उसका बाल कांड को पढ़ना है जो कि कविता के रूप में है, तो उसको हम लोगों को पढ़ना है। फिर देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र का भारत दुर्दशा, इसमें भारतेंदु हरिश्चंद्र जो है हिंदी के बहुत बड़े नामी ये लेखक हैं, तो इनके बारे में आपको देखना होगा। और इसमें आप देखिएगा कि भारत दुर्दशा, कि भारत की जो स्थितियां हैं जो परिवर्तित हो रही है, उनके बारे में क्या उनका व्यू था और उन्होंने क्या इसमें चित्रण किया है, उस चीज़ को देखना है। उसके बाद देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनका नाम था सूर्यकांत निराला का ही नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला पूरा नाम। इनका एक है कविता राजे ने अपनी रखवाली की, तो इसके बारे में पढ़ना है। फिर देखिए रामधारी सिंह दिनकर का जो है अघटन घटना क्या समाधान, तो ये रामधारी सिंह दिनकर का है। तो इन तमाम चीज़ों को आपको इस सिलेबस के माध्यम से पढ़ना होगा और आपके सिलेबस में चर्चा है तो थोड़ा बहुत तो जान ही लीजिएगा, चूँकि नहीं जानिएगा तो आपके लिए अच्छा भी नहीं है और इसको पास होना भी ज़रूरी है। तो इस वजह से आपको ग्रामर पोर्शन हो या कहानी का पोर्शन हो या फिर कविता का पोर्शन आपको जानना होगा। अगर आप चाहेंगे कि हम इस ये जो लेक्चर सीरीज है आपका ये हिंदी का, तो इसको कंटिन्यू रखें, तो प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर कीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि वीडियो को शेयर कीजिएगा तो अन्य बच्चों को भी इसका लाभ मिलेगा और वो भी आपसे हमसे जुड़ पाएंगे और इसका लाभ ले पाएंगे। तो चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे। आपकी प्रतिक्रिया का हमें इंतज़ार रहेगा, आप अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर कमेंट बॉक्स में दें कि इसे पढ़ना है या नहीं पढ़ना है। तो फिर अगर आपकी प्रतिक्रिया सकारात्मक रही तो ये कंटिन्यू सीरीज चलेगा और हिंदी हम पूरा करा देंगे आपका, ताकि आपको आने वाले एग्ज़ाम में कोई किसी भी तरह का परेशानी ना हो। और आपको पता है कि हमारे चैनल पे पहले से ही जो है हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, ये तमाम सब्जेक्ट का लेक्चर चल रहा है, यानी उसको हम करा रहे हैं। तो उसको अगर आप उन सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं तो आप उसको ज़रूर देख सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।